है ठीक है सो हमने ऐसे ही बड़े हार्ड ली बहुत जादा हार्ड ली हमने इस कलर्स को आपस में मिक्स करने को कलर्स मिक्स हो रहे हैं ठीक है आपने ऐसे ही बहुत हाटली सारी शीड पर ठीक है ऐसे कलर मिक्स करने है इस से बाद स्सक्राय तो बहुत एसली ही नहीं थीडर पर ठीक है कितने अच्छे से कलर जो है वह मिक्स कर रहे हैं हाने कुछ पाहर से कुछ नहीं मटीरियल आप सिंपल सा मटीरियल है जो आप अरड़ी यूज करते हूँ ठीक है now after mixing the color ठीक है मैं two color यूज कर रहे हूं that is one is black one and other one is blue so sorry so this is a black one so black one use कर रहे हूं after that this is a white one so white one मैं इसलिए यूज कर रहे हूं because moon के आसपास मैं नहीं रोशनी शो करनी है so इसके लिए मैं यहां पे white color कर रहे हूं इसके आसपास and after that मैं इस color को भी mix कर दूँगी ठीक है now this is a black color so you know that के जो night views है तो हमने night view शो करना है तो हमने थोड़ा थोड़ा black shading भी include करनी है ठीक है तो मैं इसके जो boundaries है मैं वह थोड़ी blacks black color के साथ शो कर रहे हूं student after mixing जो मैंने boundary बनाए थी अब भी then इसको मैंने again a clean paper लिया or you can use cotton cloth okay आप cotton cloth ले सकते हो तो मैंने इसके साथ इसको भी mix कर दिया अफर इड़ा मैंने black color को भी mix कर दिया now मैं यहां पी pencil के साथ boundary बना रही हूं जिसके साथ मैं यहां पी tree draw कर रही हूं ठीक है so मैं यहां पी tree की जैसे tanya बना रही हूं okay so after boundary so look at this ठीक है drawing जो यह drawing एसमें देखो मैंने black color ठीक है black मैंने color यूज किया और इसके साथ मैंने tree बना दिया ठीक है you can draw anything आप girl draw करो कुछ भी moon scenes draw कर सकते हो ठीक है after that मैंने कर किया ठीक है मैंने white nail layer white nail key heart से मैंने just यहां पी लगा दिये dots लगा दिये this seems like a stars okay so this seems like a stars so a see he up view कर सकते और मैंने नीचे क्या किया है जो मैंने boundary बनाई थी उसके नीचे मैंने क्या किया है तो यह मेरी वो diagram है जो मैंने already त्यार करके रखी हुई है ठीक है तो मैंने blue color लिया white color लिया और उसको फिर again ऐसे ही coloring करके rough coloring करके ठीक है mix कर दिया after then मैंने बड़े ही अराम से ठीक है आप इसको tilted remove करोगी ठीक है like that ऐसे remove करोगी देखो बहुत smooth boundary आ रही है ठीक है तो आप इसको remove कर देंगे ठीक है तो ऐसे आपके पास boundary त्यार हो जाएगी ठीक है तो ऐसे ही आप night view के साथ sunny views बना सकते हो rainy views बना सकते हो तो different view scenarios बड़ त्यार कर सकते हो so hope कि आपको यह scenery और drawing अच्छे लगी होगी और you can draw ठीक है this scenery so I want कि आप ऐसी ही beautiful sceneries prepare करो त्यार करो because within 10 minutes ठीक है 10 और 15 minutes consume होगे आपके और यह आपकी scenery त्यार हो जाएगी so I want कि आप different scenes prepare करो त्यार करो और मुझे मेरे whatsapp personal number पर यह activities अपनी send करो after vacations यह आप मुझे सब submit करवाओगे on the pity meet जो भी अपका pity meet day होगा आप तब मुझे submit करवाओगे so hope you enjoy this activity thank you बेटा and have a nice day